Hello guys, welcome to science theory channel. आज हम करने जा रहे हैं class twelfth biology chapter five molecular basis of inheritance. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे human genome project के बारे में और dna fingerprinting के बारे में। तो human genome project क्या है? ये 1990 में स्टार्ट हुआ था to map the entire human genome, ठीक है, और ये कंप्लीट हुआ था 2003 में, ठीक है। ये कोऑर्डिनेट हुआ था by the US department of energy और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ, और इसके साथ बहुत सारी अदर रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस भी कोऑर्डिनेट कर रही थी, ठीक है। इसका गोल क्या था? ह्यूमन डीएनए में सारे के सारे जीन्स जो हैं वो आइडेंटिफाई हो सकें, ठीक है, डिटरमाइन कर सकें sequence of three billion base pair human DNA के अंदर, ठीक है, स्टोर कर सकें इंफॉर्मेशन डाटाबेसेस में, ठीक है, एड्रेस कर सकें एथिकल, लीगल और सोशल इश्यूज़ को जो कोई अराइज हो सकते हैं फ्रॉम द प्रोजेक्ट, ठीक है। अब इसकी मेथोडोलॉजी क्या थी? एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग्स, ठीक है। ये क्या करता था? ये फोकस करता था सारे के सारे जीन को आइडेंटिफाई करने में जो कि एक्सप्रेस होते हैं आरएनए के लिए, ठीक है। नेक्स्ट सीक्वेंस एनोशन, ये एक ब्लाइंड अप्रोच थी जो सीक्वेंस करती थी सारे जीनोम को जो कंटेन करते थे कोडिंग और नॉन कोडिंग सीक्वेंस को, ठीक है, जो कि वेक्टर को नीड करते थे जैसे कि बैक और यैक, ठीक है। बैक का मतलब है बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम और यैक का मतलब है यीस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम। ये दो वेक्टर्स हैं, ठीक है। अब प्रोसेस क्या था human genome project का? इसमें क्या करते थे, सारा का सारा जो डीएनए था वो हम सेल से आइसोलेट कर लेते थे, निकाल लेते थे, ठीक है। फिर उसके बाद हम उसे कन्वर्ट करते थे रैंडम फ्रेगमेंट्स में, स्मॉल साइज़ के, ठीक है। और फ्रैगमेंट्स में हम उसे कैसे कन्वर्ट करते थे? With the help of restriction enzyme, ठीक है। ये जो फ्रैगमेंट्स होते थे उन्हें हम क्लोन करते थे इन अ सुटेबल होस्ट, ठीक है। और इसमें हम एक स्पेशलाइज्ड वेक्टर यूज़ करते थे बैक और यैक, ठीक है, जो कि एम्पलीफिकेशन करता था। ये फ्रैगमेंट्स क्या होते थे? सीक्वेंस करे जाते थे ऑटोमेटेड डीएनए सीक्वेंसर को यूज़ करके, ठीक है। फिर क्या होता था, वो जो सीक्वेंस होते थे उन्हें हम अरेंज कर देते थे और उन सारे के सारे सीक्वेंस को अलाइन कर देते थे यूजिंग कंप्यूटर प्रोग्राम्स, ठीक है। फिर क्या होता था, वो जो सीक्वेंस होते थे वो एनोटेड किए जाते थे और असाइन कर दिए जाते थे हर एक क्रोमोसोम को, ठीक है। अब इसके यूजेस क्या थे, एप्लीकेशंस क्या थे human genome project के? इससे बायोलॉजिकल सिस्टम जो है वो बहुत अच्छे से स्टडी किया जा सकता था डीएनए सीक्वेंस के बारे में नॉलेज लेकर, ठीक है। जो human genome project था, ह्यूमन जीनोम सीक्वेंसेस थी, वो हम यूज़ करते थे to develop a new approach, ठीक है, to biological research. Next topic है हमारा dna fingerprinting. DNA fingerprinting जो होता है वो इन्वॉल्व करता है identification of difference in some specific region in DNA, ठीक है, जिसे हम क्या बोलते थे, रिपीटेटिव डीएनए बोलते थे।
रिपीटेटिव डीएनए हम क्यों बोलते थे? क्योंकि ये जो सीक्वेंस थे वो स्मॉल स्ट्रेच थे डीएनए के, जो जो कि रिपीट हो रहे थे बहुत बार। जो एलिस जेफरे थे, इन्होंने इनिशियली डेवलप करी थी एक टेक्निक जिसे वो सैटेलाइट डीएनए को यूज़ करके as the basis of DNA fingerprinting वो शो कर सके हाई डिग्री ऑफ पॉलीमॉर्फिज्म। इसे हम क्या कहते थे? वेरिएबल नंबर टैंडम रिपीट्स बोलते थे, ठीक है, वी एन टी आर। अब dna fingerprinting के स्टेप्स होते थे, इसमें क्या होता था, हम पहले डीएनए को आइसोलेट कर लेते थे, ठीक है, डाइजेशन कराते थे डीएनए की बाय द रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस, जो कि एक एंजाइम था, ठीक है। फिर सेपरेट कराते थे डीएनए फ्रेगमेंट को बाय द जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, ठीक है, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस एक टेक्निक होती है। फिर हम क्या कराते थे, ट्रांसफरिंग कराते थे सेपरेट डीएनए फ्रेगमेंट्स की टू सिंथेटिक मेम्ब्रेन्स, ठीक है, such as nitrocellulose on nylon, ठीक है। फिर क्या होता था, ये जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता था वो सिंगल स्ट्रैंडेड बना दिया जाता था by the opening of bonds. अब इसके बाद हाइब्रिडाइजेशन कराई जाती थी यूजिंग वीएनटीआर प्रोब, डिटेक्शन होती थी ऑफ हाइब्रिडाइज्ड डीएनए फ्रेगमेंट, ठीक है। इसके बाद क्या होता था, ऑटोडायोग्राम होता था जो कि बहुत सारे बैंड्स हमें डिफरेंट साइज के देता था। ये जो बैंड होते थे वो करेक्टरिस्टिक पैटर्न देते थे हमें एक इंडिविजुअल डीएनए का, ठीक है, जिनमें डिफरेंस होता था इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल, ठीक है। अब dna fingerprinting का बेसिस क्या था, जो जो रिपीटेटिव डीएनए थे उसमें क्या होता था, डीएनए जो है वो कैरी करते थे कुछ नॉन कोडिंग रिपीटेटिव सीक्वेंस, ठीक है, और जो सैटेलाइट डीएनए होते थे वो हाईली रिपीटेटिव शॉर्ट सीक्वेंस होते थे रिपीटेटिव डीएनए के अंदर। अब एप्लीकेशंस क्या है dna fingerprinting की, ये पैटर्निटी को टेस्ट कर सकता है, आइडेंटिफाई कर सकता है क्रिमिनल्स को in unknown cases based on tissue sample, ठीक है, जैसे कि रेप और मर्डर केसेस में हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं क्रिमिनल्स को by using the technique dna fingerprinting, ठीक है। जेनेटिक डिसीज़ को डिटरमाइन करने में भी यूज़फुल होता है, ठीक है। तो ये तो था हमारा human genome project और dna fingerprinting. आई होप आपको पूरी वीडियो समझ आ गई होगी। इस पूरी वीडियो का पीडीएफ जो है मैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, वहाँ से डाउनलोड कर लेना, पढ़ लेना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि जब भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आ जाएगा। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।